हेलो दोस्तों all in one TET channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, बिहार STET परीक्षा 2020 जो 28 जनवरी को कंडक्ट होने वाली है, उसकी एडमिट कार्ड जारी करने को लेकर बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा ऑफिशियल लेटर जारी कर दिया गया है। दोस्तों, देख सकते हैं प्रेस विज्ञप्ति आ चुकी है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति की। माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि STET 2019 का प्रवेश पत्र निर्गत करने के संबंध में आवश्यक सूचना। दोस्तों देख सकते हैं कि एतद द्वारा माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि STET 2019 में शामिल होने वाले सभी अभ्यर्थियों, अभिभावक, सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी एवं अन्य संबंधितों को सूचित किया जाता है कि माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा यानी कि STET 2019 दिनांक 28 जनवरी 2020 को बिहार के राज्य के सभी जिला मुख्यालय में दो पालियों में आयोजित होगी। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि आपकी परीक्षा जो होगी 28 जनवरी 2020 को होगी, दो पालियों में होगी। फर्स्ट शिफ्ट में STET पेपर फर्स्ट होगा और सेकंड शिफ्ट में STET सेकंड पेपर होगा। वहीं पे आप सभी स्टूडेंट्स जो हैं अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 का प्रवेश पत्र दिनांक 17 जनवरी 2020 से समिति के वेबसाइट W W dot B S E B S T E T दो हज़ार उन्नीस डॉट इन पर अपलोड रहेगा और आप सभी जो हैं अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। तो आप सभी अभ्यर्थी जो हैं 17 जनवरी 2020 से अपने यूजर आईडी एवं पासवर्ड के माध्यम से समिति के वेबसाइट W W dot B S C B S T E T दो हज़ार उन्नीस डॉट इन में आप अपना प्रवेश पत्र डाउनलोड करना सुनिश्चित करेंगे। दोस्तों आप सभी जो है अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, 17 जनवरी से अपलोड रहेगा वेबसाइट पे। दोस्तों आप सभी देख सकते हैं अन्य किसी माध्यम से प्रवेश पत्र जो है भेजा आप लोगों को नहीं जाएगा। आप सभी जो है ऑफिशियल वेबसाइट से ही यूजर आईडी और पासवर्ड की मदद से एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। साथ में दोस्तों आप सभी स्टूडेंट्स की परीक्षा दो पालियों में होगी। दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं कि परीक्षा में शामिल होने के लिए जो दिशा निर्देश दिया गया है, दोस्तों आप सभी देख सकते हैं कि परीक्षा प्रारंभ होने के एक घंटे पूर्व आप परीक्षा केंद्र पर पहुंच जाएंगे। सीट प्लान के अनुसार आप अपने स्थान को ग्रहण करेंगे तथा किसी भी अभ्यर्थी को इस प्रवेश पत्र को प्रस्तुत किए बिना परीक्षा केंद्र में प्रवेश की अनुमति नहीं होगी। साथ में दोस्तों, आप सभी स्टूडेंट्स परीक्षा भवन में अपने साथ मोबाइल फ़ोन, कैलकुलेटर, कोई भी गणितीय या भौतिकी चार्ट, साथ में electronic gadget, Bluetooth, mobile phone वगैरह आप लोग जो है लेकर नहीं जाएंगे, बैग पर्स वगैरह लेकर नहीं जाएंगे। सबसे महत्वपूर्ण अपडेट आप लोगों के लिए है कि अभ्यर्थी जो है परीक्षा भवन में घड़ी एवं जूता मोजा पहनना वर्जित है। तो आप लोग घड़ी लेकर नहीं जाएंगे, जूता मोजा पहनकर आप नहीं जाएंगे, आपको परीक्षा हॉल के बाहर इसे निकालना पड़ेगा। दोस्तों, आप लोग को बता दूं कि परीक्षा जो होगी आपके 150 क्वेश्चनों के लिए परीक्षा होगा और इसमें आपको प्रत्येक क्वेश्चन के लिए एक मार्क्स निर्धारित है। साथ में नो निगेटिव मार्किंग है, तो आप सभी जो है एक भी क्वेश्चन को नहीं छोड़ेंगे। जो क्वेश्चन आपसे हल हो जाती है, सॉल्व हो जाती है, अच्छी बात है, उसे सॉल्व करिए। जो छूट जाती है उसको भी गोला करके ही आए, क्योंकि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है। दोस्तों, मैं आप लोगों को बता दूं कि परीक्षा जो होगी वो वस्तुनिष्ठ होगी और ओ एम आर सीट पर परीक्षा होगी। आपको सिग्नेचर जो करना है हिंदी एवं इंग्लिश दोनों में करना है, बॉक्स जो है वहाँ पे बना हुआ रहेगा। साथ में दोस्तों, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए सबसे महत्वपूर्ण अपडेट यही है कि आप सभी जो हैं 17 जनवरी 2020 से BSEB के official website W W dot B S E B S T E T दो हज़ार उन्नीस डॉट इन पे लॉगिन करके आप अपना Admit Card डाउनलोड कर सकते हैं। आप सभी स्टूडेंट्स, और परीक्षा आपकी 28 जनवरी 2020 को कंडक्ट हो। तो दोस्तों, ये है अपडेट। दोस्तों, पूरे अपडेट जानने के बाद अगर आपको कोई प्रॉब्लम है, कोई हेल्प चाहिए तो दोस्तों आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। साथ में दोस्तों, अगर आप अपने चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, बगल में बेल आइकॉन है उसको दबाइए और हो सके तो अपने दोस्तों में इसे शेयर भी कर दीजिए। पूरे वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।